जितने भी स्टूडेंट है आप सभी स्टूडेंट के लिए स्वक्ते की सबसे बड़ी बिहाद इंपॉर्टेंट जो है अपडेट जानकारी निकल कर आ रहा है कि 36 गण में आरक्षन के मुद्दे को लेकर होगा विसेश सत्र एक और दो दिसंबर को जो है आरपार का फैसला ह होने वाला है और विसेश सत्र जो है बुलाने वाले हैं और आरक्षन के मुद्दे पर आपको बताना चाहता हूँ कि इस समय जो है 36 गण में आरक्षन के मुद्दे सबसे ज़्यादा गरमाया हुए हैं आरक्षन के मुद्दे की वज़ज़ से आरक्षन की वज़ज़ से ही क्योंकि पहले जो अन्ठावन प्रतिशत आरक्षन था उसे बलासपूर हाई कोट ने असमवेधानी करार दिया और उन्हें काज की सिर्फ पचास प्रतिशत आरक्षन होगा और पचास प्रतिशत के अनुसारी सेलेक्षन आगे जितने भी होंगे उन सभी में जो है पचास प् आसी सिक्षक के भरती होना है इस पर भी आपके जो आरक्षन के वज़े से जो है अभी तब कोई भी ऑफिसल नोटिफिकेशन नहीं आया और साथ ही जो तीन हजार पदों पर जो भरती होना है सहकारी तब भाग में समीती प्रबंदक और सुपरवाइजर के ये भरती भी हम लोगों को अभी देखने को नहीं मिर रहा तो आपके आरक्षन मुद्दे के वज़े से आपके नहीं नी भरती वेकेंसी जो है नहीं आ रहे है और इसके सांद जो 6 नौबर को एसाई भरती परिक्षा का एक्जाम सोना था 6 नौबर इसके लिए ऑफिसल अनॉंस्मेंट भी चुका 33 सा अक्टूबर को जो एडमिट कार जारी होने वाला था यह भी आपके आरक्षन मुद्धे के वज़े से बहरती परिक्षा नोबर को गया है इससाई भरती परिक्षा अब नए एससाई भरती परिक्षा कब होगा यह सभी स्टूडेंट के बीच में एक तरह अब आपको बताना चाहता हूं कि आरक्षन मुद्दे को लेकर 1 और 2 दिशंबर को जो आरपार का फैसला जो होने वाला है आररक्षन के मुद्दे को लेकर वो नोटिफिकेसन में क्या कुछ अप्डेट्स है मैं आपको बताता हूं ताकि आप लोगों को बेहतर जनकरी जो सम खमसान जो है मचा हुआ हैं, राज्य सरकार ने इस मामले पर 1 व दो दिशमबर को विधान सभ़ा का विशे सत्र बुलाने का जो है निर्डैली है, 1 वा 2 दिशंबर को जो है मुधान सबा का विशे सत्र होगा मुख्य मंत्री भूबेश बगिन ने आदिवासी आरक्षन के मुद्दे को लेकर विशे सत्र आहुद करने का प्रस्ताव विशे सत्र अध्यक्ष डॉक्टर चरंदास महंद को जो है भेज़ा है अधिवासी निश्चिंद रहे उन्हें 32% आरक्षन का लाप दिलाने के लिए हर संबह प्रयास करेंगे यानि मुख्य मंत्री के द्वारा तहा गया है कि हर संबह प्रयास जो हूंके द्वारा किया जाएगा और 32% आरक्षन उनका मिल कर रहेगा महाराष्ट तमिल नाड़ु और करनाटक में अरक्षन की विधी तिस्थिती का अध्यन करने के लिए 36 गट साफन के ओर से वरिष्ट अधिकारियों तो हम समाजिक कार्यों करताओं का दल सिग्र वहाँ जाएगा अध्यन दल के गठन इस संबन में आवश्यक दिसन निर्देश को लेकर शामान्य प्रसाशन विभाग मंत्राला द्वारा आदेज भी जारी किया गए हैं मुख्यमंत्री ने कहा आदिवाशियों के हीद और उनके सरक्षन के लिए सविधान में जो अधिकार प्रदत है उसका पालान हमारी सरकार कर रही हैं हमारी इस पष्ट अमंसाही की सविधान द्वारा अनुसुचित जन जाती वर्ग को प्रदान किये गए सभी शविधानी का दिकार उन्हें प्राप्त हो आरक्षन के मामले को लेकर हमने विधान सब अध्यक्षे से एक और दो दिशंबर को विधान सब कविशे सत्र आहुत किये जाने कभी उनके द्वारजोय आगरा किया है आदिवासी समुदाय के कल्यान और विकास के लिए लगतार हो रहा काम बताद इचप्षिस गर सरकार ने आदिवासी समुदाय के विकास और कल्यान के लिए लगतार कार्य कर रही है इस कड़ी में 20 आदिवासी दिवास के मौके पर सारवजनी कवकास की घोशना भी की गई आदिवासियों के समुचित विकास के लिए विकास प्राधी करणों में इस्थानी विधायकों को ही अध्यक्ष बनाया गया आदिवासियों के विकास के लिए नेक योजनाय बनाई गई है उनका क्रियन वियन सुनिशित किया गया आदिवासी समुदाई के आस्ता इस्तल देगुडी और घोटूल का सरक्षन एवं जिर्नोधार का काम भी बीते पौने चार साल से प्रात्मिक्ता से कराय जा रहा है राज्य के आदिवासी अंचल में स्वावस और सीख्षा की वयवस्ता को बेतर बनाने के लिए शप्तिजगड सरकार पूरी तरह से जो है प्रती बद्धेता से काम कर रही है मुख्य मंत्री के नेतरितों में ही आदिवासी बाहुल ये जिलों के लिए विसेश प्राधान किये गए है शप्तिजगड में राश्टी अदिवासी नरित्य महुफ्ता का आयोजन कराती है और आरपार का फैसला होने वाला है तो चतिजगड सरकार मुख्य मंत्री भूपेज बगल जी के द्वारा आदिवासीों के लिए जो इस्टी के डिग्री वाले स्टूडेंट को 32 प्रतिशा तारक्षन मिलने वाला है वो आरक्षन जो कम होका अब 20 प्रतिशा तक हो गए है तो बारा प्राप्रस्य आदिस इंड़ा आरक्षन कम हो गए है लेकिन आपको बताना चाहता हूँ कि मानी स्रीमुक्त मुंत्री भूपेज बगेज जी ने ये बहरोशा दिया ही कि आदिवासयों का 32% तारक्षन क दिलाने का जो सरीं सब्कराइगे के द्वारा बहुत बहुत ही बात्या लोगों को अच्छे से मह 115 परोकॉस करने अपना फूल अपर लगाना या जितने ऑपको अपने कॉम्परिशन एक्जाम की आपको प्रिप्रेशन करना उनकी जोए आपको पर आपको वेश्यों करना ogni सब चीजों पर अबन मैंकर विश्चते हैं। त से करने अगर अपसे से Korean अगर और अपसे से मेंफ मैंने को तैयरी आप لوगों से करने मुंद करेंगे कर तो इसका एड़ाँ वाउटर उस्तियारी करेंगे कि आप उस competition exams को qualify कर पाते हैं या फिर नहीं यह भी आप अच्छे से महनत करेंगे त्यारी करेंगे तो आप अच्छा लगाओ पसंद आए तो फ्लीज वीडियो को लाइक कीजिए चैनल पर अगर ना है तो फ्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे तो आप बिल नोटिफिक किसन को भी आउन करके रख लिजे अगर आपका कोई भी डॉट्स हैं आप उससे कोई भी चीज प्रशन पुछने चाहते हैं तो आप लोग बेज जीचे काप उससे प्रशन पूछ सकते हैं और आप सभी की कमेंट का में रिप्लाइज जो है अवस्य करूंगा तो इसी तरह से मेरे चैनल पर आप से भी लोगों को गवर्मेंट जाब एक एंसिस रेलेटेड वीडियो सम्प लोगों को मिलते रहेंगे तो प्लेस है इसी तरह से अपना प्यार और सपोर्ट बना रखना धन्यवाद आप सभी स्टुडेंट का आने वादा समय आपका ही होगा आपको गवर्मेंट जाब जरूर मिलेगा धन्यवाद